तो शायद आप भी जानते होंगे कि टैली सीख लेने से हम एकाउंटेंट बन जाएंगे और बहुत सारे इसे कोश्चन मुझे मिलते हैं और कमेंट्स भी मुझे मिलते रहते हैं मेरे यूटूब पर और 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 सो मुझे डिया मिलते हैं मेरे इस्टाग्राम से कि जिशान सर जिशान भाई जो भी जैसा कोई मुझे समझता है वो बोलता है कमेंट्स में और एकाउंटेंट बनने के लिए टैली सीखना जरूरी है या पिर टैली सीख लिया कि मैं एकाउंटेंट बन गा इन सारी चीजों की जो जानकारी कि ब्रीफली मैं इस वीडियो में देने वाला जैसा कि हम सोचते हैं कि टैली कर लिये या फिर कोई ओनलाइन टैली कर लिया और सोचते हैं कि हम एकाउंटेंट बन गए और बहुत सार ऐसे क्वेशन मुझे मिलते हैं कि क्या टैली सीख लेने से मैं एकाउंटेंट बन जाओंगा क्या टैली सीख लेने से मुझे जॉब मि अगर टैली नहीं हुआ अगर आप टैली नहीं हुआ तो क्या करेंगे जहीर सी बात है कि आप टैली सीखें तो सोच रहेंगे कि हर कंपनी में टैली ही यूज होता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता जहां तक मेरी knowledge मेरी experience कहती है देखें मार्केट में बहुत सारे बहुत सारे software यूज होते हैं मार्केट के अंदर और यह मैं जरूर कह सकता हूं यतना तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि टैली बहुत friendly software है बहुत लोग यूज करते हैं as compared to other software तो यह no doubt कि टैली हर जंगा भी नहीं यूज होता लेकिन बहुत सारे जंगा यूज होता है तो मेरा करने का essence यह है कि टैली सीख लेने से कि अकाउंटेंट बन सकते हैं देखें टैली like software like a mobile means जहिर सी बात है कि हम mobile चलाना हमें नहीं आता जहां हम उसको यूज करते हैं तो सारी चीजे automatic आ जाती है यूज करना और उसके साथ साथ टैली सोच रहे हैं कि टैली सीख लेने से उस पर entry कर देने से sell के entry, purchase के entry, bank statement के entry यह सारी चीजे कर लेने से हम एक accountant बन सकते हैं तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है Tally is a only software ना कि आप accountant बनने कि यह आपको एक certificate देता है कि आप accountant बन गया ऐसे बहुत से लोगों को मैंने देखा है और comments में मुझे मिलते हैं कि मैंने certificate मिल गया मुझे मैं Tally मुझे आता है Tally Prime आता है मैं Tally का expert champs का course किया हूँ लेकिन फिर भी job नहीं मिल पाई तो मेरे भाई यह मेरी experience है मैं लोगों सो सुना भी हूँ कि Tally is a only software और यह तुमको कोई certificate नहीं देता कि आप accountant बन गए है आपको accountant बनने के लिए क्या करना है practically knowledge लेनी है कहीं जाके और उसके साथ साथ आपको accounting का fundamental समझना पड़ेगा कि actual में accounting में होता क्या है तीन golden rules जो accounting का base है वो समझना पड़ेगा real and nominal जो personal accountant है वो समझना पड़ेगा वो सारी चीज़ें के rules क्यों debit होता है कोई चीज क्यों credit होता है expense क्यों debit होता है क्यों credit होता है ये सारी चीजों का जानकारी लेना बहुत जाद जरूरी है और रही बात टैली सॉफटर की अगर आप एक काउंटिंग का फंडामेंटल समझ जाएंगे उसके बेस को समझ जाएंगे हम शूर कि आपको कोई भी सॉफटर हो चाहे वो जो हो या फिर कोई भी other सॉफटर सेफ हो कोई भी सॉफटर हो आप कहीं भी काम कर सकते हैं हाँ लेकिन तैली एक है मोशली सॉफटर यूज होते हैं कंपनी में लेकिन अपने आपको यह नहीं बताना कि तैली आजाने से मैं एकाउंटिंट बन गया हूँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन आपको accountant बनने के लिए आपकी सारी knowledge होना जरूरी है, like सारे basic knowledge होना, उसके fundamentals, rules, ये सारे जानकारी आपको finalize करना आना चाहिए, कैसे finalize करते हैं accounts को, closing को कैसे finalize करते हैं, ये सारी चीजों की जानकारी होनी चाहिए, और एक accountant को tax को भी समझ समझना पढ़ता है, like GST है, income tax है, और TDS को भी समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है, मैं बहुत ज़्यादा इसलिए जरूरी कह रहा हूँ आप लोगों से, क्योंकि accounting एक अलग concept है, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप ये दोनों fundamental जाने रहेंगे, account and taxation, तो आप अप पर इतना मत concept हुई है, या फिर इतना मत उसमें दिमाग लगाई है कि टैली software है, और इसे सीख लिए तो मैं account बन सकता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, तैली सिफ और सिफ software है, आपको knowledge लेनी है, तो accounting field का knowledge ले, कैसे, क्यों, कब, ये सारी में समझाने मालों, accounting field के अंदर, तो प्लीज इस वीडियो को share कर अपने दोस्तों साथ, जो concept में उल्जे हुए हैं, और इस वीडियो को like करना, बिल्कुल भी माभूली, for motivation, मिलते हैं नेक्स पर देने, बतार के, take care, bye-bye.